नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम क्लास 11 के सोसिलोजी के अध्याय तीन समाजिक संस्थाओं को समझना इसके वारे में पढ़ेंगे तो चलिए बिन देरी के अपने वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम जानते हैं हम इस पार्ट में पढ़ेंगे क्या क्या तो देखो पहला मारे टोपिक है समाजिक संस्थाओं का अर्थ दूसरा मारे टोपिक है महत्पूर्ण समाजिक संस्था उसके वाद हम परिवार विभा और एवं नातिदारी के वारे में पढ़ेंगे और अ केप्टर की महत्पूर्ण परिभासा को जैसे पहला है एकल विवा हम किसे कहते हैं जब एक समय में एक स्त्री या पुरुस का एक ही पती अत्वा पत्नी होती है उसे हम एकल विवा कहते हैं जबकि बात करें बहु विवा की तो एक समय में एक स्त्री अत्वा पुरुस का एक स से बिवाहित होता है उसे हम बहुपति बिवा कहते हैं यानि सोटकट में समझे तो एकल बिवा जिसमें एक ही शादी होती है बहुपति बिवा जिसमें एक से ज्यादा सादी होती है बहुपति बिवा जिसमें क्या होता है एक महिला होती है वो एक से ज्यादा सादी करती है य पत्वा एक ही पत्नी होता है यानि कोई वेक्ति एक ही साधी करता है एकल विवा और बहु विवा जिसमें एक से अधिक साधी किया जाता है और बहु पत्नी विवा को कि ये बहु पत्नी विवा क्या होता है इसके बाद हम अंतर विवा और बाहरी विवा को भी समझेंगे जै एक से जादा पत्नी होती है उसे बहु पत्नी विवा कहते हैं जबकि हम बात करते हैं अंतर विवा क्या होता है तो देखो जब ना एक ही समू के लोगों के बीच विवा होता है यानि एक ही समू एक ही जाती के वीच में क्या करते हैं आपस में विवा कराया जाता है तो उसे अंतर विवा कहते हैं, जबकि बाहिर विवा की बात करें, तो जब विवा संबंधों एक से अधिक निश्ची समू से भार होता है, यानि जब हम समू के अंधर विवा करते हैं, तो वो अंतर विवा कहलाता है, वही जब हम समू के बाहर, यानि जाती के बाहर ये समू के बाहर बिवा करते हैं तो वो बाहर बिवा कहलाता है पेपर में अक्सर ये कोशन पोजता है definition के तोर पर कि बहु पतनी बिवा क्या होता है जिसमें आप बोलोगे कि एक पती की कई पतनियां होती है जिसे बहु पतनी बिवा कहते हैं जबकि बात कर अंतर विवा तो एक ही समू के लोगों में एक ही जाती में विवा करना एक क्या कहलाता है अंतर विवा जबकि बाहर विवा समू से बाहर विवा कहलना ठीक है अब हम समझते हैं बिविन समाजों में परिवार के बिविन सो रूप पाए जाते हैं देखो हम कई स समाज में परिवार के रूप भी अलग अलग पाए जाते हैं जिसको हम समझते हैं बहुत इंपोर्टन टोपी के पीपर के लिहां जैसे जिसमें पहला है आवास स्थान के अधार पर क्या होता है देखो पहला है पित्र स्थानी परिवार क्या होता है पित्र स्थानी परिवार इसको समझते हैं पित्रस्थानी परवार इस परकार के परिवार में जो इस्त्री होती है वो बिभा के बाद अपने पती एवं सा ससूर के घर में रहती है जैसा सब के घर में देखने को मिलता है कि इस तरी साधी करके अपने ससूर के घर में अपने पती के घर में चली जाती ह वोसे हम पित्र स्थानिय कहते हैं, जबकि मात्र स्थानिय में ठीक इसका उल्टा होता है, इस प्रकार के परिवार में बिवा के बाद पती अपने ससुराल चला जाता है, यानि लड़की का क्या होता है, यहां पर जैसे लड़की की विदाई होती है, यहां पर लड़की का व मुखिया होता है उसे पित्र सत्तात्मक परिवार कहते हैं ठीक है जबकि मात्र सत्तात्मक परिवार क्या होता है जिसमें घर की मुखिया जो होती है न वह मात अजीव होती है इसके लावा बात करें वंस के अधार पर भी हमने बाट आए तो वंस के धारपर क्या है देखो मांत्रवन्चिय और पित्रवन्चिय का पता करते हैं कि इसके महिलाओं में में यह थी नानी यह थी परनानी यह थी जब कि पित्रवंश्य में ठीक इसका उल्टा होता है वह समूझ इसमें नातिदारी प्रणाली पूर्शों के माध्यम से अपने पूरवजों का पता लगाती है यानि पूर्शों के माध्यम से हम के पूरवज्य में इसके पूरवज्य और फित्रवन्ख्य कहते हैं तो पहले हमने पड़ा अधिकारों के अधार पर जिसमें प्रिवार के बात करते हैं तो आज परिवार के सुरूप में परिवर्तन करते हैं परिवार के प्रिवर्तन क्या रहा है कई परिवर्दान आ रहे हैं जैसे देखो संग्त परिवारों का टूटना आज क्या हो रहा है संग्त परिवारों ने टूटते जा रहे हैं परिवारिक व्यवसा हैं उसमें भी कमी देखने को मिल रही है जो परिवार का व्यवसा है वो भी क्या होते जा रहा है कम होते जा रह कि आज लोग को समझ ही नहीं आता है कि वो अपने पेरों पे जब तक खड़े होते हैं कि नहीं उनको दर लगता है साधी करने से इसलिए वो विभाज नहीं करते हैं या फिर देरी से विभा करते हैं इसके अलावा नगरु में एक और चीज देखने को मिल रहा है तलाक के माम साउ में कमी इस्तिरियों का सिख्छा और उनका आत्रमिर्फन होना और आर्थिक आसुरक्षा के कारण लोगों का देरी से साधी करना और कभी-कभी साधी ना ही करना और इसके लावा नगरों में तलाक के मामलियों का जादा बढ़ जाना तो ये कुछ कारण थे जिसके कारण से न आज परिवार में क्या हो रहा है परिवार के सुरूप में परिवर्तन देखने को मिल रहा है अब हम समझते हैं महिला परधान घर की ये टोपी क्या है महिला परधान घर क्या होता है और परिवार इसमें क्या भूमिका निवाती है तो देखो जब हम महिला परधान घर औ लोगु नहीं हो जाती है, तो जैसे अब चाहे वो खेती करने का काम हो, हल चलाने का काम हो, यह सब को महिलाएं दो-दो, यानि भार का काम भी महिलाएं देख रही है, घर का काम भी महिलाएं देख रही है, कई बारे भी अपने परिवार का एक माद्र भर परशन करने वाली भ पड़ता है और कई बार वो परिवार का भरन पोशन करने के लिए एक मात्र सारा रहे जाती है इसी को ही हम महिला प्रधान घर कहते हैं उधारण के तोर पर ना आप उत्री आंद्र प्रदेश में कोलम जन जाती समुदा है उसका उधारण दोगे यह उसका सबसे अच्छा है वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें हमारे चलिक को सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने दोफ्ते के साथ को शेड़ चरूर करें मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में